हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम ये बात करेंगे कि किस तरीके से आप Hackerrank प्लेटफॉर्म का बिल्कुल फ्री पे सर्टिफिकेट ले सकते हो। साथ में बात करेंगे दोस्तों एक ऐसे वर्कशॉप के बारे में जो कि दोस्तों सिर्फ दो दिन का होने वाला है, बिल्कुल फ्री आप लोगों के लिए है, जिसे अटेंड करने पे आपको data science और Deep Learning का काफ़ी अच्छा नॉलेज मिल जाएगा। साथ में दोस्तों सबसे अच्छी बात यहाँ पे यह है कि आप इसमें लाइव प्रोजेक्ट करने वाले हो और आपको इसके लिए सर्टिफिकेट भी बिल्कुल फ्री पे मिलने वाला है। तो अगर आप आने वाले समय पे दोस्तों टीसीएस एसेंचर जैसी कंपनी में tcs NQT, TCS Ninja profile के लिए बैठ रहे हो, अगर आप इसलिए परेशान हो कि आपने अपने रिज्यूम पे अभी तक कोई भी प्रोजेक्ट मेंशन नहीं किया है या फिर कोई भी सर्टिफिकेट, वैल्यूएबल सर्टिफिकेट मेंशन नहीं किया है, तो आप इन दोनों ही सर्टिफिकेट का यूज कर सकते हो। साथ में इस प्रोजेक्ट का भी आप अपने, अ, रिज्यूम पे मेंशन कर सकते हो। अब इससे एडवांटेज क्या होगा मैं आपको यहाँ पे ये भी बता देता हूँ दोस्तों कि ये जो सर्टिफिकेट है ना, ये किसी तरह के कोर्स को कंप्लीट करने की सर्टिफिकेट नहीं है, बल्कि आपको यहाँ पे जो सर्टिफिकेट मिल रहा है दोस्तों वो प्रोजेक्ट बनाने पे मिल रहा है और आपको Hackerrank के प्लेटफॉर्म से जो सर्टिफिकेट मिल रहा है उसमें दोस्तों आपको अपने स्किल को प्रूव करना होगा, तभी आपको वो सर्टिफिकेट मिलता है। अब इसका एडवांटेज ये होता है ना दोस्तों, पहले तो मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है और उससे रिलेटेड कोई नॉलेज नहीं है तो वो तो किसी काम का नहीं है। लेकिन दोस्तों इसका एडवांटेज ये हो जाता है ना कि जब भी कोई सर्टिफिकेट आप अपने रिज्यूम पे मेंशन करते हो ना, तो टेक्निकल एचआर राउंड पे जब आप जाते हो तो टेक्निकल एचआर के पास एक आइडिया आ जाता है कि उससे किस तरह का क्वेश्चन पूछना है। मतलब जब वो आपके रिज्यूम को देखता है, वो देखता है कि आपने Hackerrank प्लेटफॉर्म का सर्टिफिकेट लगा के रखा है या फिर किसी प्रोजेक्ट को मेंशन करके रखा है, उससे रिलेटेड कोई सर्टिफिकेट लगा के रखा है, तो टेक्निकल एचआर के माइंड पे ज्यादातर यही क्वेश्चंस आते हैं कि अब वो उससे रिलेवेंट क्वेश्चन आपसे पूछे कि वो सर्टिफिकेट आपको कैसे मिला, उसके लिए आपने क्या-क्या किया था, उसके लिए क्या-क्या प्रोसेस आपने किया था, क्या प्रोजेक्ट आपने बनाया था, कैसे बनाया था। तो इससे दोस्तों एडवांटेज आपको ये होता है कि आप सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हो, यानी उन्हीं क्वेश्चंस के आंसर देते हो जो कि आपको आता है। ऐसे में अगर आप कोई सर्टिफिकेट मेंशन नहीं करते हो या फिर दोस्तों आप कोई प्रोजेक्ट मेंशन नहीं करते हो तो टेक्निकल एचआर आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। हो सकता है कि आपको नॉलेज हो जावा का और वो आपसे पूछ ले रिएक्ट के बारे में, या फिर आपसे पूछ ले वो माइक्रो प्रोसेसर के बारे में। तो टेक्निकल एचआर के ऊपर फिर डिपेंड करता है कि वो आपसे क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। रिज्यूम पे सर्टिफिकेट लगाने का सिर्फ ये एडवांटेज है कि आपको अगर नॉलेज होगा तो रिलेवेंट क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और ये दोनों ही सर्टिफिकेट दोस्तों मैं फिर से बता दूं, कोर्स कंप्लीट करने के सर्टिफिकेट नहीं है, बल्कि आप यहां पे प्रॉपर नॉलेज लेके एक स्किल बेस्ड सर्टिफिकेट ले रहे हो जिसे आप अपने रिज्यूम पे बिल्कुल मेंशन कर सकते हो और यकीन मानो आप इसका एडवांटेज भी उठा सकते हो। तो वीडियो में आगे डिटेल में इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़िएगा, जहां पे आपको इस तरह के अपडेट हमेशा मिलते रहते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को क्रैक करना चाहते हैं और एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर आगे की जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो और इसकी प्रिपरेशन बिल्कुल फ्री पे करना चाहते हैं, तो इसका दोस्तों सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म आज के डेट में अनअकैडमी।
है। तो अनअकैडमी के दोस्तों अगर आप फ्री क्लासेस को अटेंड करते हैं, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे दोस्तों आपको टॉप एजुकेटर्स मिल जाएंगे जो कि ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलपर, काफी बड़ी कंपनियां, टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी जैसे कि अमेजॉन, गूगल, लिंक्डइन के लिए काम कर रहे हैं और इनसे क्लासेस अटेंड करके आप सिर्फ अपने कॉन्सेप्ट को ही क्लियर नहीं कर पाओगे बल्कि ये भी जान पाओगे कि किसी भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को क्रैक करने के लिए आपको क्या-क्या चीजें करनी है, किस तरीके से आपको किसी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में अप्लाई करना है, किस तरीके से आप अपना रिज्यूम बना सकते हो ताकि आपका resume in top product based company में आसानी से क्रैक हो पाए। तो क्या डू है क्या डोंट्स है, ये सारा का सारा चीज दोस्तों आप इन टॉप एजुकेटर से सीख पाते हो। और इसके अलावा दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पे आपको वैरायटी नंबर ऑफ क्लासेस मिल जाते हैं। अगर आपको कोई भी कोर्स करना है और आपको उससे रिलेटेड डेप्थ नॉलेज चाहिए, चाहे आप सिस्टम डिजाइन पढ़ना चाहते हो, डीएसए पढ़ना चाहते हो, back end development, front end development आप पढ़ना चाहते हो, तो उसके ऊपर कंप्लीट नॉलेज आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिलता है और आपके कंप्लीट जो भी डाउट्स है उसे भी यहाँ पे क्लियर किया जाता है। साथ में दोस्तों अगर आप किसी कारण से इनके लाइव क्लासेस को अटेंड नहीं कर पाते हैं तो आपको यहाँ पे रिकॉर्डेड लेक्चर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है और इन सारे लेक्चर को दोस्तों आप अनअकैडमी के ऐप से भी एक्सेस कर सकते हो। और अगर आपको दोस्तों किसी भी एजुकेटर की क्लासेस पसंद आती है तो आप उनका सब्सक्रिप्शन, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, जिसके जरिए कंप्लीट पढ़ के आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को क्रैक कर सकते हैं। अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं फ्री क्लासेस के लिए और पेड क्लासेस के लिए तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। अगर आप मेरा code C D I T ten use करेंगे तो आप इन क्लासेस को फ्री में एक्सेस कर पाएंगे और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो जरूर इन लिंक को चेक करिएगा, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों Hackerrank की सर्टिफिकेट को आप किस तरीके से बिल्कुल फ्री पे पा सकते हो। और अगर आपने दोस्तों अब तक Hackerrank प्लेटफॉर्म को यूज करना स्टार्ट नहीं किया है तो इसे जरूर स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप टीसीएस, एसेंचर जैसे जो भी एग्जाम्स होते हैं उनमें जो कोडिंग राउंड्स होते हैं उनके क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हो तो ज़्यादातर दोस्तों आपको जो क्वेश्चन है वो कोडिंग के क्वेश्चन आपको इन्हीं प्लेटफॉर्म के माध्यम से देखने के लिए मिलता है। यानी आप यहाँ पे जिस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करोगे ना, जो कि ईजी लेवल के हैं, मीडियम लेवल के हैं, इसी तरह के क्वेश्चन आपको आने वाले समय पे टीसीएस, एसेंचर जैसे जब एग्जाम पे आप बैठोगे तो वहां पे भी सॉल्व करने के लिए मिलेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको आना है Hackerrank के प्लेटफॉर्म पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। और यहाँ पे प्रैक्टिस सेक्शन पे जब आप आओगे ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको अलग अलग लैंग्वेज से रिलेटेड यहाँ पे अलग अलग स्किल के क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आपको सी आता है, सी प्लस प्लस, जावा या फिर एसक्यूएल, अगर आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हो तो इन सारे क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हो। इसके लिए आपको किसी भी एक लैंग्वेज पे क्लिक करना है और उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आने स्टार्ट हो जाते हैं और आप यहाँ पे अपनी कोडिंग की जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। और अगर बात करें कि किस तरीके से आप इसका सर्टिफिकेट बिल्कुल फ्री पे ले सकते हो तो इसके लिए दोस्तों आपको इनके सर्टिफिकेशन वाले सेक्शन पे आना होगा। और इसके बारे में मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया, लेकिन उस समय यहाँ पे इतने ज़्यादा अलग-अलग सेक्शन अवेलेबल नहीं थे। यहाँ पे इन्होंने कुछ नए सेक्शन भी इंट्रोड्यूस किए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि C S S, C sharp, Go language, इसके अलावा जावा, जावा या फिर Node Node JS, R REST API, React, R SQL, आपको इन सबसे रिलेटेड यहाँ पे स्किल सर्टिफिकेट्स मिल सकते हैं। इसके आपको करना क्या है दोस्तों, जिसमें भी आप इंटरेस्टेड हो ना उस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन दो में से अगर आप एक भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट यहाँ पे बिल्कुल फ्री पे मिल जाता है और आप इसे री अटेम्प्ट भी कर सकते हो। मतलब अगर आप यहाँ पे एक बार एग्जाम देते हो, आपसे सॉल्व नहीं होता है तो 24 घंटे के बाद आप इस एग्जाम को फिर से दे सकते हो। वैसे दोस्तों यहाँ पे जो भी क्वेश्चन अवेलेबल है ना उसके आंसर्स आपको आज के डेट में आसानी से इंटरनेट पे मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे फर्स्ट अटेम्प्ट में खुद से इन क्वेश्चन को सॉल्व करने का कोशिश करो। अगर सॉल्व ना हो पाए तो फिर आप इसका रेफरेंस इंटरनेट से देख सकते हो। आप वहां पे देख सकते हो कि कौन सा लॉजिक उन्होंने लगाया है और उस लॉजिक को समझ के यहाँ पे उसे इंप्लीमेंट करके लिख सकते हो। याद रखिए यहाँ पे अगर आप अच्छे से अपना लॉजिक बिल्ड करके इस पर्टिकुलर सर्टिफिकेट को लोगे तो आने वाले समय पे आप इसे रिज्यूम पे जब मेंशन करोगे तो इसका एडवांटेज आपको आने वाले समय के प्लेसमेंट पे हो सकता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट इवेंट के बारे में, जो कि दोस्तों एक वेबिनार है जिसे आप बिल्कुल फ्री पे अटेंड कर पाओगे, जिसमें आपको डीप लर्निंग और data science का नॉलेज मिलने वाला है, प्रोजेक्ट भी आप बनाने वाले हो। इसके लिए तो इसके लिए दोस्तों आपको आना होगा एडुरिका के प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपको इमेज स्टेगनोग्राफी के ऊपर दो दिन का वर्कशॉप यहां पे करने का मौका मिल रहा है, जिसमें आप डीप लर्निंग और data science का यूज करके इमेज स्टेगनोग्राफी को इंप्लीमेंट करने वाले हो। और ये दोस्तों होने वाला है थर्टी फर्स्ट जुलाई और एक अगस्त को। लिमिटेड नंबर ऑफ सीट हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, इंटरेस्टेड हैं, प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं, उससे रिलेटेड सर्टिफिकेट पाना चाहते हैं, अपने रिज्यूम पे मेंशन करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद जल्द से जल्द इसमें अप्लाई कर दीजिएगा। बात कर ली जाए वर्कशॉप के ओवरव्यू के बारे में, तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया दो दिन का वर्कशॉप होने वाला है, जिसमें आप लाइव प्रोजेक्ट बनाने वाले हो, जहां पे आप देख सकते हो कि आपको लाइव प्रोजेक्ट पे काम करना सिखाया जाएगा और साथ में आप data science स्किल को डेवलप कर पाओगे, data science में क्या करियर अपॉर्चुनिटी, ये सारा चीज जान पाओगे। और इसे कंप्लीट कर लेने पे आपके यहाँ पे जो भी data science के कंसेप्ट हैं वो क्लियर होंगे। सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे फ्री मिल जाएगा। जो भी आपके क्वेश्चंस है उसे आप यहाँ पे लाइव पूछ सकते हो और आप यहाँ पे असाइनमेंट और क्विजेस को भी सॉल्व करने वाले हो, तो आपकी इससे अच्छी खासी प्रैक्टिस होने वाली है। अगर इसलिए इंटरेस्टेड हैं आप ऊपर आओगे तो रजिस्ट्रेशन का एक फॉर्म मिलेगा जिसे आपको फिल कर देना है और इसे फिल करके सबमिट करने के बाद आप इसे बिल्कुल फ्री पे अटेंड कर सकते हो, प्रोजेक्ट बना के बिल्कुल फ्री पे सर्टिफिकेट ले सकते हो। तो I hope दोस्तों आपको ये दोनों ही जो मैंने प्लेटफॉर्म के बारे में बताया ये पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.